Hello friends, C plus plus language सीखने की सीरीज में आज हम देख रहे हैं लेक्चर नाइन का पार्ट वन। इसमें हम देखेंगे constructor in C plus plus. Constructor क्या है? ये एक मेंबर फंक्शन होता है क्लास का। हम जानते हैं क्लास C++ में क्या है। क्लास हम बनाते हैं, इसके अंदर हम फंक्शंस बनाते हैं। इन्हीं फंक्शंस में से एक है Constructor. तो Constructor एक मेंबर फंक्शन है। इसकी खास बात यह है कि आप इसको देखकर ही पहचान सकते हैं। Constructor का नाम, ये एक ऐसा फंक्शन है जिसका नाम क्लास का नाम से मैच करेगा। यानी अगर कोई क्लास है जिसका नाम है स्टूडेंट, तो उस क्लास के अंदर एक फंक्शन बनाएंगे स्टूडेंट नाम का, तो वो उस क्लास का Constructor माना जाएगा। Constructor की खास बात यह है कि इसका कोई रिटर्न टाइप नहीं होता। जैसे कोई फंक्शन का रिटर्न टाइप हम ना लिखें तो उसे इंट माना जाएगा, लेकिन यहां ऐसा नहीं है। यहां Constructor फंक्शन का कोई रिटर्न टाइप होता ही नहीं है। इसीलिए Constructor के अंदर आप रिटर्न कीवर्ड भी नहीं लिख सकते। Constructor एक इंस्टेंस मेंबर फंक्शन है। इसका मतलब है ये कभी भी स्टैटिक नहीं हो सकता। हम जानते हैं क्लास के अंदर फंक्शंस दो तरह के हो सकते हैं। स्टैटिक लिखकर हम स्टैटिक फंक्शन बना सकते हैं, और अगर स्टैटिक कीवर्ड नहीं लिखेंगे तो हम बोलेंगे वो इंस्टेंस मेंबर फंक्शन है। इंस्टेंस मेंबर फंक्शन इंस्टेंसेस यानी ऑब्जेक्ट के लिए चलते हैं, ऑब्जेक्ट के द्वारा ही कॉल किए जाते हैं। तो Constructor एक इंस्टेंस मेंबर फंक्शन है जिसे कभी भी स्टैटिक नहीं बनाया जा सकता। आइए देखते हैं एक छोटा सा प्रोग्राम जिसमें हम सीखेंगे कि कैसे Constructor बनाया जाता है। हमने एक क्लास बनाई कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए, जिसमें प्राइवेट में हमने दो वेरिएबल्स बनाए हैं, एक ए नाम का और एक बी नाम का, जो रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को स्टोर करेंगे। फिर हमने पब्लिक में एक Constructor बनाया। देखिए Constructor बना रहा हूं, क्लास का नाम क्या है? कॉम्प्लेक्स, इसलिए फंक्शन का नाम भी मुझे रखना पड़ेगा कॉम्प्लेक्स। आपने नोटिस किया होगा मैंने कोई रिटर्न टाइप नहीं लिखा है। ये फंक्शन की बॉडी हमने बना दी। इस तरीके से हमने ये प्रोग्राम, एक क्लास बना ली है और क्लास के अंदर एक Constructor बना लिया है। हम चाहें तो इसके अंदर कुछ कोडिंग कर सकते हैं। अब Constructor को कॉल कैसे किया जाता है? Constructor is implicitly invoked, यानी इसे हम कॉल नहीं करते हैं, ये कॉल अपने आप होता है when an object is created. जब ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा तो ये अपने आप चलेगा। इस बात को समझने के लिए हम यहाँ मेन फंक्शन बनाते हैं और मेन फंक्शन में हम एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे कॉम्प्लेक्स क्लास का।
ओके, आप देख सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स क्लास का ऑब्जेक्ट मेन फंक्शन में बन रहा है। सिर्फ ये जानने के लिए कि Constructor चला है या नहीं है, मैंने एक सी आउट स्टेटमेंट लिख दिया हेलो Constructor. अगर ये हेलो Constructor प्रिंट होता है तो इसका मतलब होगा कि Constructor चला है। तो जैसा कि हमने अभी देखा कि जैसे ही ऑब्जेक्ट बनेगा कॉम्प्लेक्स C1 इस लाइन में, तो ये देखिए इस लाइन में जैसे ही ऑब्जेक्ट बनेगा इसी वक्त Constructor कॉल हो जाएगा। पर Constructor ऑब्जेक्ट बनने के बाद कॉल होता है, पहले नहीं। यानी ऑब्जेक्ट बना और उसके बाद तुरंत Constructor कॉल हो गया। एक बार इसको रन करके और हम देखते हैं। यस, देखिए हेलो Constructor प्रिंट हो रहा है। अच्छा, क्या होगा यदि मैं एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट्स बनाऊं? जैसे मैंने C1 बनाया, C2 बनाया, C3 बना दिया, तीन ऑब्जेक्ट्स बना दिए, तो क्या होगा? Constructor एक बार चलेगा या तीन बार चलेगा? देखिए इसका आंसर है तीन बार चलेगा, क्योंकि जितने ऑब्जेक्ट बनेंगे सबके लिए अलग-अलग Constructor चलेगा। ये एक इंस्टेंस मेंबर फंक्शन है। एक बार चला के भी देखते हैं इसको, तीन बार प्रिंट हो रहा है hello constructor, hello constructor, hello constructor. तो ये बात तो हमें समझ में आई कि Constructor कैसे कॉल होता है। Constructor is used to solve problem of initialization. Constructor बनाया क्यों गया है? To solve problem of initialization. तो क्या होती है प्रॉब्लम ऑफ इनिशियलाइजेशन, इसको अपन समझते हैं। पर पहले ये समझें कि Constructor को Constructor क्यों कहते हैं। नाम से ऐसा लगता है कि ये कुछ कंस्ट्रक्ट कर रहा है। अगर मैं इसके लिए आंसर दूं तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगेगा आपको आंसर। मैं कहना चाहूंगा कि Constructor ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाता है। हाँ, ऑब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाता है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हुआ। अब देखिए इसको समझने की कोशिश करिएगा। जैसे कई बार आ, हमसे कई लोग बोलते हैं, अरे इंसान बनो। हाँ, इंसान बनो का मतलब क्या है? हम तो इंसान हैं ऑलरेडी, फिर भी कोई हमसे क्यों कह रहा है कि इंसान बनो? शायद उसे हमारे अंदर इंसान वाले कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं दिख रहे होंगे। चले, okay, on a lighter note, but seriously object को ऑब्जेक्ट बनाना Constructor का काम है। अब C plus plus में जैसे आपने लिखा कॉम्प्लेक्स C1, तो C1 हमारी नजर में क्या हुआ, ऑब्जेक्ट बन गया। लेकिन आ, ये सही मायने में ऑब्जेक्ट अभी नहीं बना है जब तक कि इनिशियलाइज नहीं होगा। इस बात को समझने के लिए एक और रियलिस्टिक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए मुझे कार को रिप्रेजेंट करना है, तो कार को रिप्रेजेंट करने का मतलब है मैं कार नाम की क्लास बनाऊंगा, उसके अंदर कुछ वेरिएबल्स और कुछ फंक्शंस बनाऊंगा और कार क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा। जैसे मैंने कार क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया तो बनते के साथ उसके मेंबर वेरिएबल में क्या रखा हुआ है, गार्बेज वैल्यू, राइट। तो गार्बेज वैल्यू होने के कारण हम ये तो नहीं कह सकते कि ये ऑब्जेक्ट किसी एक्चुअल कार को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब ऑब्जेक्ट होता क्या है, रियल वर्ल्ड एंटिटी, असल जिंदगी की किसी चीज को मैप करता है, लेकिन ये ऑब्जेक्ट तो अभी गार्बेज वैल्यू कंटेन कर रहा है। तो ठीक है, फिजिकल अपीयरेंस से तो ऐसा लग रहा है कि हमने एक कार क्लास का ऑब्जेक्ट बना लिया है, लेकिन यह ऑब्जेक्ट किसी को रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहा है अभी। तो ये है प्रॉब्लम ऑफ इनिशियलाइजेशन। तो Constructor कैसे इस इशू को सॉल्व कर रहा है? Constructor एक ऐसा गारंटेड फंक्शन है जो ऑब्जेक्ट के बनते ही कॉल हो जाता है। तो जो काम आपको ऑब्जेक्ट के बनते ही करा देना है वो आप Constructor में लिख दीजिए, खास तौर पे मेंबर वेरिएबल का इनिशियलाइजेशन। अब देखिए, हो सकता है कि हम कार क्लास के ऑब्जेक्ट के द्वारा एक फंक्शन को कॉल करें जो कि क्लास का मेंबर होगा, लेट से शिफ्ट गियर। तो शिफ्ट गियर फंक्शन को कॉल होने से गियर की वैल्यू चेंज होती होगी, लेकिन अगर कार क्लास का ऑब्जेक्ट में अभी कोई वैल्यूज हमने रखी नहीं है, गार्बेज वैल्यू रखी है, तो वो किसी कार को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। और ऐसे सिचुएशन में अगर कोई गलती से कार क्लास के ऑब्जेक्ट के द्वारा शिफ्ट गियर को कॉल करेगा तो गार्बेज वैल्यू में ही तो इंक्रीमेंट होगा और ये गलत होगा। तो प्रोग्रामिंग में कई बार हम आ, ऐसा सोचें कि क्लास बनाने वाला एक अलग है और उसके ऑब्जेक्ट को बनाने वाला कोई और है, तो जो ऑब्जेक्ट बनाएगा वो फंक्शंस को कॉल करेगा, उसको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं मालूम होगी कि क्या इनिशियलाइजेशन जरूरी है, तो वो गलती से हो सकता है कोई फंक्शनैलिटी कॉल कर ले और वो गलत हो जाए। और ऊप्स स्ट्रांगली रिकमेंड करती है कि कोडिंग इस तरीके से करो कि उसमें एरर की गुंजाइश रिड्यूस हो जाए। तो इसीलिए अगर हम इनिशियलाइजेशन वाले जरूरी काम को Constructor में कर देंगे तो ये प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगी। तो ये Constructor का काम है। तो अगर ये इनिशियलाइजेशन कर देगा तो सही मायने में Constructor का नाम सार्थक हो जाएगा, क्योंकि Constructor का मतलब हुआ इसने ऑब्जेक्ट बना दिया, राइट। अच्छा, आ, इसको हम और एग्जाम्पल से नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आ, अभी अगर आपको ये वीडियो पहला पार्ट Constructor का पसंद आया हो तो आप इस को Like कर सकते हैं, अपने दोस्तों के बीच में Share करिए और इसको Subscribe करना मत भूलिएगा। इस तरह के और भी वीडियोस अभी आगे आएंगे। Thank you.